nagpur शहर में हत्या के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। गुरुवार को पांच पावली थाना क्षेत्र में दिन दहाड़े आरोपियों ने आपसी रंजिश के चलते गोल्डी शंभरकर नामक व्यक्ति को मौत के घाट उतार दिया।
पांचपावली थाना क्षेत्र में किदवई मस्जिद के पास नया नकाशा इलाके में गोल्डी शंभरकर नामक व्यक्ति की आरोपियों ने निर्मम हत्या कर दी। आरोपियों में सुन्ना और उसके दो साथियों का नाम सामने आ रहा है। बताया जा रहा है कि गोल्डी विगत कई दिनों से ड्रग्स बिक्री में संलग्न था और इसी के लेन देन में उसकी हत्या होने की आशंका जताई जा रही है। हत्या आरोपी सुन्ना के खिलाफ भी थाने में कुछ आपराधिक मामले दर्ज हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नया नकाशा लश्करी बाग इलाके में रहने वाला गोल्डी शंभरकर विगत कई दिनों से ड्रग्स बेचने का कार्य करता था। पांच पावली पुलिस को इसकी जानकारी थी, लेकिन ड्रग्स बेचते हुए गोल्डी कभी पकड़ा नहीं गया। संभवतः वह सुन्ना उर्फ जहांगीर खान के पास से ड्रग्स लेता था। सुन्ना के खिलाफ भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। पैसों को लेकर उपजा विवाद गोल्डी की हत्या में बदल गया। सुन्ना ने अपने तीन साथियों शरीफ, फरियाद और नियाद के साथ गोल्डी को घेरा और घातक हथियार से वार कर उसकी हत्या कर दी। बताते हैं कि गोल्डी अक्सर किदवई मैदान में दोस्तों के साथ बैठकर गांजा पीता था। इसकी जानकारी सुन्ना को थी और इसी कारण उसने किदवई मैदान के पास ही गोल्डी को घेर कर उसकी हत्या कर दी। जानकारी यह भी मिली है कि गोल्डी को और सुन्ना दोस्त भी थे, मगर पैसों के विवाद में एक दोस्त ने दोस्त को ही मौत के घाट उतार दिया। गोल्डी पर हमला होने की जानकारी पांच पावली पुलिस को मिलते ही वह घटनास्थल पर पहुंची। गंभीर रूप से घायल अवस्था में पड़े गोल्डी को उपचारत मेयो अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन उपचार के दौरान गोल्डी की मौत हो गई। अब पांच पावली पुलिस सुन्ना और उसके साथियों की तलाश में जुट गई है। आरोपियों की तलाश में जगह जगह तलाशी ली जा रही है। वरिष्ठ अधिकारियों ने घटनास्थल का जायजा लिया। फिलहाल अभी आरोपी फरार है। पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है।
आज पांचपावली पुलिस स्टेशन अंतर्गत भोजेश उर्फ गोल्डी शंभरकर नाम के 24 साल के युवक की हत्या हुई है। मारने में चार आरोपी थे, एक तो शारिक और एक फैयाज, नियाज और जहांगीर खान। ये हत्या में आज सुबह को साढ़े नौ बजे हुई है और मृतक और जो आरोपी हैं एक दूसरे के मित्र हैं, आना जाना उनके घर पे लगा रहता था। आज सुबह भी जो आरोपी है और मृतक दोनों सभी लोग साथ में घटनास्थल पर गए थे और उसके बाद ये हत्या हुई है। इसका जो कारण है अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। आरोपी अटक होने के बाद कारण क्लियर होगा। आरोपी के ऊपर 324 का गुना 2018 से पहले तीन चार गुने दाखिल है और मृतक के ऊपर 307 का एक गुना दाखिल है जो 2018 का है। मृतक तो कोई काम धंधा नहीं करता था। आरोपी का अभी अटक होने के बाद उसका और हम लोग तफसील करेंगे।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.